देश में बढ़ती महँगाई के चलते जहाँ जगह जगह लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, तो वहीं झांसी के मऊरानीपुर तहसील के पलरा गाँव में किसान कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष शिवनारायण सिंह परिहार की अध्यक्षता में किसान पंचायत का आयोजन किया गया, जिसमें बढ़ती महँगाई और डीजल पेट्रोल के अलावा रसोई गैस के बढ़ते दामों से नाराज ग्रामीणों ने सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया।
जनपद झांसी के मऊरानीपुर तहसील क्षेत्र के गाँव पलरा में बुधवार को उत्तर प्रदेश किसान कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष शिव नारायण सिंह परिहार के नेतृत्व में किसान पंचायत का आयोजन हुआ, जिसमें समस्याओं को लेकर किसानों ने जमकर नारेबाजी की। साथ ही जिम्मेदारों को खरी खोटी सुनाते हुए आंदोलन की चेतावनी भी दी। पंचायत में महँगी गैस सिलेंडर, महँगे डीजल से किसानों में भारी आक्रोश देखने को मिला। पंचायत में ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं ने रसोई सिलेंडर रखकर नारेबाजी करते हुए बताया कि सरकार द्वारा ग्रामीण महिलाओं को उज्ज्वला योजना के तहत जो सिलेंडर मिले हैं, उन्हें अब हम लोग भरवाने में असमर्थ हैं, क्योंकि अब सिलेंडर की कीमत आसमान छू रही है और ऐसे में गैस पर खाना बनाना संभव नहीं। इसीलिए सभी अब चूल्हे पर भोजन बना रहे हैं और उज्ज्वला योजना के सिलेंडर शोपीस बने हुए हैं। पंचायत में बढ़ती कीमतों पर रोक लगाई जाने की मांग की गई।
आज जनपद झांसी के ग्राम पलरा में किसान पंचायत हो रही है। यहाँ पे ग्रामीणों ने कहा है कि सरकार द्वारा जो डीजल के, पेट्रोल के और गैस के दाम बढ़ाए गए हैं, उनसे सबसे ज़्यादा मार पड़ी है किसानों पे, गरीबों पे, मजदूरों पे। आज इस गाँव की महिलाओं ने बताया हमको कि साढ़े आठ सौ का सिलेंडर हम लोगों को भरवाने की हैसियत नहीं बची है, इसलिए हम लोगों के सिलेंडर तो खाली पड़े हैं, हम चूल्हे में लकड़ी और कंडों से रोटी खाना बना रहे हैं। सरकार से मांग करते हैं कि सिलेंडर के दाम घटाए जाएँ, जिससे हम लोग ये उज्ज्वला योजना का लाभ ले सकें, वरना इस योजना का कोई मतलब नहीं है। हमारे महीनों से, कई महीनों से सिलेंडर खाली घर पे रखे हैं। हम लोगों के पास इतना धन नहीं है, पैसा नहीं है कि हम लोग सिलेंडर भरवा के और अपना रसोई का काम चला सकें। आज किसान परेशान है, डीजल बढ़ जाने से किसान अपने ट्रैक्टर नहीं चला पा रहा है, ना अपने खेत में इंजन चला पा रहा है। तो सरकार से ये मांग कर रहे हैं, हम लोग भी मांग कर रहे हैं कि डीजल के, पेट्रोल के और सिलेंडर के दाम तत्काल वापस लिए जाएं।
मऊरानीपुर से Ravi Parihar की रिपोर्ट।